नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अदिति शर्मा। स्वागत है आप सभी का Film Window में। हाजिर हूँ आप सभी के लिए लाइव फीड से कुछ लेटेस्ट अपडेट्स लेकर। लेकिन अगर उससे पहले आपने नहीं किया है मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो तो जल्दी से कर लीजिए। अदिति पीओ के नाम से मौजूद हूँ। तो भाई घर के अंदर हो रहा है घमासान। जी हाँ, थर्ड राउंड के अंदर बहुत सारी लड़ाइयाँ देखने को मिली हैं। एक तरफ रश्मि और देवोलीना लड़ रही हैं और किसके लिए लड़ाई कर रही हैं? उमर रियाज के लिए और प्रतीक सहजपाल के लिए। जी हाँ, जहां पर प्रतीक सहजपाल देवोलीना के दोस्त हैं और दूसरी तरफ उमर रियाज रश्मि देसाई के दोस्त हैं, जो कि बाहर से दोस्त हैं। लेकिन देवोलीना भूल चुकी हैं, कुछ चंद दिनों की दोस्ती के लिए भूल चुकी हैं कि भाई कब से, सालों से रश्मि उनकी दोस्त है। तो भाई ये दोनों तो आपस में लड़ाई कर ही रही थी इन दोनों के लिए, लेकिन उसके बाद इन दोनों ने भी आपस में लड़ना शुरू कर दिया, प्रतीक सहजपाल और उमर रियाज ने। जहां पर उमर रियाज ने प्रतीक सहजपाल पर बहुत बड़े बड़े जो है वो इल्जाम लगाए हैं और उन्होंने कहा है कि तू वीआईपीज के तलवे चाटता है ताकि वो तुझे फेवर करे और वही दिखाई दे रहा है, इतने तलवे तूने चाटे हैं। जिस पर प्रतीक सहजपाल ने जवाब दिया कि भाई हाँ, मैंने तो तलवे चाटे, अब तू तलवे चाट, तू अब तलवे चाटेगा, तुझे बहुत ज्यादा जरूरत है, तुझसे हार जो है वो बर्दाश्त नहीं हो रही। लेकिन इस लड़ाई का जो है अंत यहाँ पर नहीं हुआ, ये लड़ाई और आगे बढ़ी है और उमर रियाज बीच में लेकर आए हैं वो बात जो कि बहुत ही बुरी तरह से है ना उठी थी। स्टार्टिंग में जो हुआ था Latch वाली वो चीज, विधि पांड्या वाली वो चीज, जब प्रतीक सहजपाल ने वो Latch निकाला था और विधि जो है वॉशरूम में नहा रही थी, तो वो बात लेकर आए हैं जिस पर प्रतीक भड़के हैं कि फालतू बातें मत कर, पुरानी चीजें मत लेकर आ, टास्क के बारे में बात कर। और इन लोगों में मतलब रश्मि बीच में आई है, नहीं तो शायद शायद आज भी हाथापाई हो सकती थी। तो आपको क्या इस बारे में कहना, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ।